And today's our topic of economics is difference between consumption goods and capital goods. हमें देखना है कि जो हमारा कंजप्शन गुड्स होता है और जो capital गुड्स होता है उनके बीच का डिफरेंस क्या है। तो सबसे पहले इसके मीनिंग से बात करते हैं कि कंजप्शन गुड्स क्या होता है और capital गुड्स। ये मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि क्या होता है, दोबारा रिवाइज़ करवा देती हूँ। कंजप्शन गुड्स का मतलब होता है कि आपने कोई खर्चा किया है, ठीक है, या मतलब कोई भी आपने ऐसी गुड्स खरीदी है, कोई ऐसा सामान ख़रीदा है जो आप उसको क्या करते हो, डायरेक्ट यूज़ कर लेते हो, तो उसे क्या बोलेंगे, इट इज़ कंजप्शन गुड्स, ठीक है, और उसको कंज्यूम कर लेते हो। फॉर एग्जांपल आपने ब्रेड खरीदा और उसको कंज्यूम कर लिया, ठीक है। नेक्स्ट है आपका capital गुड्स, और capital गुड्स का मतलब होता है कि आपने एक ऐसी गुड्स खरीदी हैं, कुछ ऐसी गुड्स जो जिससे आप कुछ नया प्रोडक्शन करोगे, ठीक है, उसको डायरेक्ट आप उससे सेटिस्फाई नहीं होंगे, आप उससे कुछ प्रोडक्शन करोगे, ठीक है। अब इनके डिफरेंस करते हैं, उनका मीनिंग आपको ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगा डिफरेंस से। पहला है कि जो कंजप्शन गुड्स है उसमें क्या होता है, direct satisfaction of human wants. जो ह्यूमन की वांट्स है, उसकी जो नीड्स है, उसकी जो ज़रूरत है, इस गुड्स को यूज़ करते ही उसकी जो सेटिस्फेक्शन है वो कंप्लीट हो जाती है, उनका डायरेक्ट सेटिस्फेक्शन हो जाता है, ठीक है। जैसे हमें भूख लगी है, हमने खाना खरीदा और उसको कंज्यूम कर लिया, खा लिया, ठीक है, तो वो क्या है, कंजप्शन गुड्स है। उसके बाद है capital गुड्स। Capital गुड्स क्या होती है, these goods are used by producer for the production of other goods. इसमें क्या होता है कि जो प्रोड्यूसर है, ठीक है, इन गुड्स का यूज़ करता है प्रोड्यूसर किसी अदर गुड्स का प्रोडक्शन करने के लिए, ठीक है, कोई नई चीज़ इससे बनाई जाती है, इसका डायरेक्ट यूज़ नहीं किया जाता है। फॉर एग्जांपल हमें भूख लगी थी, हमने खाना ख़रीदा, ठीक है, लेकिन इसमें ऐसा नहीं होगा, ये उन लोगों के लिए खाना बनाने का काम करेगा। इन, उनके पास मशीन होती है, ये उन लोगों के लिए खाना बनाने का काम करते हैं जिनको भूख लगी होती है, ठीक है। फॉर एग्जांपल इसके पास बिस्किट बनाने वाली कोई मशीन है, ठीक है, तो वो जो मशीन है वो कैपिटल गुड है, क्योंकि वो नया प्रोडक्शन करेगी, उससे प्रोड्यूसर कुछ नया प्रोडक्शन करेंगे। ओके, नेक्स्ट आपका डिफरेंस है expenditure on these goods. Expenditure का मतलब क्या होता है, जो भी खर्चा हम करते हैं। अगर हम कंजप्शन गुड्स के ऊपर खर्चा करते हैं तो उसको क्या बोला जाता है, कंजप्शन एक्सपेंडिचर। क्या बोला जाएगा, कंजप्शन एक्सपेंडिचर। और ऐसा ही खर्चा जब हम capital गुड्स के ऊपर करते हैं, ठीक है, कैपिटल में आती है बड़ी बड़ी मशीनरी वगैरह, तो उसको क्या बोला जाता है, इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। उसको क्या बोला जाएगा, इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। अब इन्वेस्टमेंट का मतलब क्या होता है, इन्वेस्टमेंट का मतलब होता है कि जिससे हमें फ्यूचर में प्रॉफिट मिलने आ, मिलना है, या फिर आ, हमने कहीं ऐसी जगह पे इन्वेस्टमेंट किया है जिससे क्या होता है, ऐसी जगह पे पैसा लगाया है जहाँ से हमें कुछ ज़्यादा पैसे होके मिलेंगे या जहाँ जहाँ से हमें ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा, तो वो क्या होता है, इन्वेस्टमेंट होता है। तो अगर आप कैपिटल गुड्स खरीदते हो तो वो आपके लिए इन्वेस्टमेंट है, क्योंकि आप उससे नया सामान बनाओगे, नया सामान बना के आप प्रॉफिट पे उसको बेचोगे। ओके, नेक्स्ट है कि अगर कंजप्शन गुड्स का हायर प्रोडक्शन होता है, ठीक है, कंजप्शन गुड्स को अगर ज़्यादा बनाया जाता है तो वो क्या करती है, सोसाइटी में वेलफेयर का काम करती है, ठीक है, उससे वेलफेयर का जो लेवल है वो हाई हो जाता है, ठीक है। मतलब अगर देखो खाने पीने की चीज़ें या फिर ह्यूमन वांट्स की चीज़ें, ह्यूमन की सेटिस्फेक्शन की चीज़ें ज़्यादा बनाई जाएंगी तो लोगों का वेलफेयर ज़्यादा अच्छा होगा, उनका लिविंग ऑफ स्टैंडर्ड हाई हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही दूसरा है कि अगर कैपिटल गुड्स का ज़्यादा प्रोडक्शन हो तो इससे क्या होगा, फ्यूचर ग्रोथ, हमारी जो इकोनॉमी है वो फ्यूचर में ग्रो करेगी, ठीक है, हमारी इकोनॉमी फ्यूचर में ग्रो करेगी, हम ग्रो करेंगे, ठीक है, हमारी कंपनी ग्रो करेगी, ठीक है, डिफरेंस हो गया। अब नेक्स्ट आता है आपका कि फाइनल गुड्स क्या होती है। क्वेश्चन आता है कि व्हाट इज़ फाइनल गुड्स. तो फाइनल गुड्स क्या होती है, फाइनल गुड्स वो गुड्स होती हैं, देखो पहले फाइनल गुड्स में हम दोनों तरह की गुड्स लेते हैं। एक तो हो गया जो कंज्यूमर गुड्स, मतलब कंजप्शन गुड्स आती हैं, वो भी तो फाइनल होती हैं, जैसे ब्रेड बन के बिल्कुल तैयार है तो वो कंज्यूमर गुड है, फाइनल है एकदम से। दूसरी है फाइनल कैपिटल गुड, मतलब कोई मशीन थी बन के बिल्कुल तैयार है तो वो क्या है, फाइनल कैपिटल गुड्स है। अगर हम ब्रेड बना रहे हैं, उसकी प्रोसेसिंग चल रही है, उसको बेक करने के लिए रखा हुआ है, ठीक है, तो उसमें क्या होगा कि अभी वो फाइनल गुड नहीं है। और ऐसे ही अगर मशीनरी आधी बनी है, आधी अभी वर्क इन प्रोग्रेस चल रहा है उसका, तो वो भी फाइनल नहीं है। तो फाइनल गुड्स में दोनों तरह की आती हैं, कंज्यूमर गुड्स और कैपिटल गुड्स, जो क्या होती हैं दोनों गुड्स जो कंप्लीट बन चुकी है, फाइनल हो चुकी है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, अब फाइनल गुड्स की अगर डेफिनेशन पूछ ले तो क्या होता है, उसको लिखा जाता है these are those goods which are which have cross the boundary line, मतलब उसने क्या किया, बाउंड्री लाइन को क्रॉस कर दिया, of the production and the ready from use by other final users, मतलब उसने बाउंड्री लाइन को क्रॉस कर दिया, मतलब जहाँ तक उसकी प्रोसेसिंग होनी थी उसने उसको क्रॉस कर दिया, उसकी प्रोसेसिंग पूरी हो चुकी है बनने की, और अब क्या है वो रेडी है यूज़र्स के यूज़ करने के लिए, ठीक है। मतलब जो भी यूज़र्स हैं जो इसे यूज़ करेंगे वो अब यूज़ कर सकते हैं उसके उसको, ठीक है। अब है कि फाइनल यूज़र्स कौन से होते हैं। अगर फाइनल यूज़र की बात करें, जैसे हमारी गुड्स दो होती हैं वैसे ही यूज़र भी दो होते हैं। अगर हम बात करें फाइनल कंज्यूमर गुड्स को कौन यूज़ करेगा, तो कस्टमर करेगा या कंज्यूमर करेगा। और फाइनल कैपिटल गुड्स को कौन यूज़ करेगा, प्रोड्यूसर, ठीक है। ओके, नेक्स्ट है आपका इंटरमीडिएट गुड्स। अभी हमने फाइनल की बात की, अब बात आती है इंटरमीडिएट गुड्स कौन सी होती है। तो इंटरमीडिएट गुड्स का मतलब क्या होता है कि जो अभी वर्क इन प्रोग्रेस में चल रही है, ठीक है, बीच में, these goods are not cross the boundary line, इसने अभी तक बाउंड्री लाइन को क्रॉस नहीं किया है of the production. These goods purchase by one firm, इसमें क्या होता है कि एक फर्म गुड्स परचेज करती है फ्रॉम द अनदर, ठीक है, दूसरी फर्म से। और लेकिन करती किस लिए है, या तो वो रॉ मटेरियल के बिहाफ पे होती है, मतलब रॉ मटेरियल की तरह, या फिर क्या होती है गुड्स फॉर रीसेल या दोबारा बेचने के लिए। फॉर एग्जांपल इसमें क्या होता है कि एक लोहे की कंपनी है मान लो और दूसरी गाड़ी बनाने की फैक्ट्री है, ठीक है। तो जो लोहे वाली कंपनी है वहाँ उन, उनका जो फाइनल प्रोडक्ट है वो गाड़ी वाले ने लोहा वहाँ से ख़रीदा, ठीक है। तो गाड़ी वाले ने जब लोहा ख़रीदा तो उनके लिए वो लोहा क्या है, इंटरमीडिएट गुड्स, क्योंकि उससे गाड़ी बनना अभी बाकी है, गाड़ी बनाएँगे वो, ठीक है। तो इंटरमीडिएट गुड्स क्या होती है, रॉ मटेरियल की तरह होती है या फिर दोबारा बेचने के लिए। किसी किसी का काम दोबारा बेचना भी होता है ना, कि एक पर्सन से सामान लिया और दूसरे को ट्रांसफ़र सेल कर दिया, तो वो रीसेल के लिए भी हो सकता है। अब क्वेश्चन आता है कि सेमी गुड्स, सम गुड्स, मतलब कुछ गुड्स ऐसी होती हैं जो फाइनल भी होती हैं और इंटरमीडिएट भी होती है, तो इसका पता कैसे लगता है? तो ये क्या होता है, ये depends on its end uses, ये डिपेंड करता है कि उसका एंड यूज़ क्या हुआ है, लास्ट में उसका यूज़ क्या किया गया। फॉर एग्जांपल शुगर है, अगर उस शुगर को बिस्किट बनाने वाली फैक्ट्री यूज़ करती है, एग्जांपल ये हमने कि बिस्किट बनाने वाली फैक्ट्री अगर शुगर यूज़ करती है तो वो उसके लिए एक रॉ मटेरियल है, इंटरमीडिएट गुड्स हो गई, ठीक है। और वही शुगर अगर हम घर में यूज़ करते हैं चाय बनाने के लिए तो वो क्या है हमारे लिए फाइनल गुड्स, क्योंकि हम उसको वैसे का वैसे यूज़ करेंगे ना, तो उसको कहीं फर्दर बेचना हमें ना, वो हमारे लिए रॉ मटेरियल, क्योंकि रॉ मटेरियल तब होता है ना कि जब हमारा वही काम हो जिस हम उस चीज़ का बिजनेस कर रहे हैं, ठीक है, और वो चीज़ हमारे रेगुलर होती है, ठीक है। ओके, अब आता है कि डिफरेंस देख लेते हैं जल्दी से, डिफरेंस बिटवीन इंटरमीडिएट गुड्स और फाइनल गुड्स। डिफरेंट सबसे पहले है हमारा इंटरमीडिएट गुड्स और दूसरा है फाइनल गुड्स। इंटरमीडिएट में क्या होता है, ये बाउंड्री लाइन के अंदर होता है, ठीक है, मतलब इसने अभी तक बाउंड्री लाइन को क्रॉस नहीं किया है, मतलब प्रोडक्ट बना नहीं है, इसने इसमें बन गया तो बाउंड्री लाइन से ये आउटर साइड है बाहर। अब क्या होता है, ये इंटरमीडिएट गुड्स जो है रॉ मटेरियल की तरह यूज़ होते हैं, लेकिन ये नॉट यूज़, मतलब रॉ मटेरियल की तरह यूज़ नहीं होते हैं। फिर है जो इंटरमीडिएट गुड्स होते हैं वो रीसेल किए जाते हैं फॉर प्रॉफिट, मतलब दोबारा बेचा जाता है, उनको सेल किया जाता है प्रॉफिट मोटिव के लिए। लेकिन फाइनल गुड्स जो होते हैं उसको रीसेल नहीं किया जाता है, ठीक है, प्रॉफिट के लिए। फिर है आपका इंटरमीडिएट जो गुड्स होती हैं उसमें अभी तक कुछ वैल्यू ऐड करना बाकी है, मतलब अभी वो कंप्लीट नहीं हुई है, उसमें कुछ वैल्यू और ऐड करना है हमें। लेकिन जो फाइनल गुड्स है उसमें अभी कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, नॉट टू बी एडिड, कुछ भी नहीं, ठीक है। फिर बात आती है इनके एक्सपेंडिचर की। एक्सपेंडिचर जो होता है इंटरमीडिएट कंजप्शन जो हो, एक्सपेंडिचर जो होता है इस इंटरमीडिएट गुड्स पे उसको क्या बोला जाएगा, इंटरमीडिएट कंजप्शन या फिर कॉस्ट। लेकिन फाइनल गुड्स के ऊपर जो होता है उसको फाइनल एक्सपेंडिचर बोला जाता है, ठीक है, लास्ट का जो खर्चा होता है एक्सपेंडिचर।
अब लास्ट में आता है कि not include in national income. बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो इंटरमीडिएट गुड्स है वो कभी भी नेशनल इनकम के अंदर इंक्लूड नहीं होती, क्योंकि जब वो फाइनल बन जाएंगी तो वो फाइनल गुड्स में यूज़ होती हैं और फाइनल गुड्स को नेशनल इनकम में इंक्लूड किया जाता है। Thank you.